हेलो एवरीवन, बारिश का सीज़न ऐसा सीज़न होता है जिसमें हम बहुत सारे बीज लगा सकते हैं, पौधे लगा सकते हैं, क्योंकि रूट्स डेवलपमेंट बहुत आसानी से और बहुत जल्दी हो जाता है। तो ये बेस्ट टाइम है अपने गार्डन को मेंटेन करने का, चाहे वो आउटडोर हो या इंडोर हो। वैसे इंडोर कोई प्लांट्स होते नहीं है, बट हाँ शेड लविंग जो प्लांट होते हैं वो इंडोर एरियाज़ में अच्छे से सर्वाइव कर जाते हैं। तो मैं इस टाइम पर अपने जितने भी पौधे हैं जो कि बालकनी में रखे हुए हैं या इंडोर हैं, कुछ की रिपोर्टिंग कर रही हूँ, कुछ की cutting लगा रही हूँ, शेयर करती हूँ कि क्या चीज़ कर रही हूँ। तो एंड तक वीडियो ज़रूर देखिएगा। देखिए, सबसे पहले तो मैं दिखाती हूँ आपको ये प्लांट जो कि आपने याद होगा मैंने तीन लीव्स लगाई थी और लीव्स लगाने के बाद में देखिए आज इतनी बड़ी बड़ी ब्रांचेस हो चुकी हैं, तीनों में से ब्रांचेस निकल आई हैं। और आज मैं करूँगी इसको रिपोर्ट। रिपोर्ट करने के लिए जो मैंने सॉइल मीडिया लिया है, इंडोर प्लांट्स के लिए मैं बिल्कुल भुरभुरी मिट्टी बनाती हूँ। भुरभुरी इसमें मॉइस्चर भी होल्ड रहेगा और पोरोसिटी भी बनी रहेगी। तो इसमें मैंने देखिए पत्तियों की खाद मिलाई है खूब सारी, मिट्टी मिलाई है थोड़ी सी और थोड़ी सी मिलाई है नीम कली। इसके अलावा मैंने इसके अंदर कुछ नहीं डाला है। रिवर सैंड ऑलरेडी मेरी मिट्टी में मिला हुआ था तो वो मुझे मिलाने की ज़रूरत नहीं पड़ी है। बट मिट्टी का टेक्सचर देखिए एकदम से बढ़िया है, अच्छा है। तो ये मैंने तैयार कर लिया है और थोड़ी सी मैंने घर में कोकोपीट बनाई थी पहले की बनी हुई, वो मेरी मिक्स की हुई इस मिट्टी में रखी हुई थी। तो ये मैं इंडोर प्लांट्स में यूज़ कर रही हूँ। कुछ मैं कटिंग्स लगा रही हूँ। ये मेरा फिलोडेंड्रन जो मैंने काटा था वो मेरा एक बकेट में पड़ा हुआ था, वो उसमें सब में देखिए रूट डेवलपमेंट हो गया है, छोटी छोटी सी ब्रांचेस निकल आई हैं। तो इनको मैं अलग कर करके सबको लगाऊंगी। अभी शेयर करती हूँ कि किस तरीके से अलग कर रही हूँ। और हाँ, इंडोर प्लांट्स को जब आप पॉट्स को जब फिल करते हैं ना, तो उसके अंदर किचन वेस्ट मत दबाइएगा, क्योंकि किचन वेस्ट जो है देखिए इंडोर जब रखा रहेगा तो ख़राब वाली फंगस डेवलप होगी और पौधे ख़राब हो सकते हैं। तो देखिए मैंने इसमें सिर्फ डीकम्पोस्ट जो लकड़ियाँ हैं और सूखी हुई पत्तियाँ हैं जो डिकम्पोज्ड हो चुकी हैं, काफ़ी दिनों से पॉट्स में पड़ी हुई थी, वही डाली हैं। नीचे ठीकरी रखी हैं तीन चार, और ये करके मैं इसके अंदर ये जो मैंने सॉइल मीडिया बनाया है अच्छे से मैं दबा दबा के भर दे रही हूँ। चूँकि ये मिट्टी मेरी पहले हफ्ते वर्ष पहले से बना के रख रखी थी, तो अभी भर के पौधा लगाऊंगी तो कोई नुकसान नहीं होगा, क्योंकि मिट्टी में अंदर जो भी मैंने चीज़ें डाली हैं वो सारा हैंडशेक कर चुकी हैं। ये पॉट मैंने पहले से भर के रखा हुआ था एंड ये वाला भी जिसके अंदर काफ़ी टाइम से मिट्टी भरी हुई है। ये देखिए रूट बॉल के साथ इसको मैंने निकाल लिया। इसको मैं बिल्कुल भी डिस्टर्ब नहीं करने वाली हूँ, एज इट इज़. बस नीचे से देखिए इसके ये थोड़ी सी जो लकड़ियाँ थीं और थोड़े से ठीकरे के टुकड़े थे वो हटे हैं, अपने आप ही हट गए हैं। इस पौधे को मैं इस पॉट के अंदर रख दूँगी। इस रूट बॉल को बिल्कुल भी डिस्टर्ब नहीं किया है और अब इसके अंदर मैं डाल दूँगी अपनी ये खाद मिली मिट्टी। और एक बार मैं इसे बारिश के पानी में ज़रूर रखूँगी, जिससे कि इसके अंदर बारिश का पानी चला जाए। आपको पता है नाइट्रोजन रिच पानी जब मिलेगा मनी प्लांट को, तो देखिए ये तो कर दिया रिपोर्ट और इसको रख दूँगी अब बारिश में। बाकी मैं लगाती हूँ कटिंग्स।
अब देखिए मैं ये मनी प्लांट को ही कट कर रही हूँ क्योंकि कि छोटी सी बोतल में लगाया हुआ था जो कि बहुत ज़्यादा लंबा हो गया है और इसके हर एक नोड एरिया से देखिए ब्रांच निकल रही है तो इनको मैं अलग अलग कर ले रही हूँ अभी। उसके बाद में मैं इनको छोटी छोटी cutting लगा दूँगी जिससे कि ये मल्टीपल प्लांट्स हो जाएँगे और ग्रोथ भी इसकी यहीं पर रुक जाएगी क्योंकि बोतल बहुत छोटी सी है। तो मैं इस तरीके से कट कर लूँगी जिससे कि इसके नोड एरिया अलग अलग हो जाएँ। जैसे देखिए हर एक नोड एरिया पे इसका मैंने, हमें रूट ज़रूर चाहिए क्योंकि यहीं से रूट डेवलप होंगी और ये एक एक सिंगल लीफ से ये मल्टीप्लाई हो जाएगा। अब देखिए एक ही बेल से कितने सारे मैंने cutting बना लिए हैं। आप देख रहे होंगे सिर्फ मैंने लिया है एक नोड एरिया जिसमें रूट्स आई हुई है, एक लीव्स है सिंगल, और कुछ में से तो देखिए स्प्राउट शुरू हो भी गया है। देख रहे हैं आप छोटे छोटे से स्प्राउटेड ये निकल रहे हैं, ये फटाफट से रूट डेवलप करेंगे और यहाँ से नई जो ब्रांच है वो निकलने लग जाएगी। तो ये बेस्ट टाइम है, अगर आपके पास एक ही बेल है सिंगल, उसको मल्टीप्लाई करना है तो ये तरीका बेस्ट रहेगा। अब अगेन आप पॉट लेंगे, उस पॉट में पोरस मिट्टी लेंगे जिसमें बहुत ज़्यादा पानी स्टोर होके रहे ना, क्योंकि अगर बहुत ज़्यादा रहेगा तो फिर रूट्स डेवलप नहीं होंगी। जो हम ये cutting लगा रहे हैं ये गल जाएंगी। तो एकदम वेल ड्रेन सॉइल बना लीजिएगा जिसके अंदर आप ले सकते हैं। चिकनी मिट्टी है तो थोड़ा सा रिवर सैंड यूज़ कर लीजिएगा, प्योर रिवर सैंड में भी लगा लीजिएगा, लग जाती हैं बहुत आसानी से, कोई दिक्कत नहीं होती है। लेकिन मैं कहूँगी मिट्टी मिलाकर आप लगाएंगे तो आपको फिर रिपोर्ट करने में दिक्कत नहीं होगी, क्योंकि मिट्टी में ही रूट्स डेवलप होंगी तो बहुत अच्छे से आपका चलेगा। बस इसके बाद हमें ये सिंगल सिंगल लीफ जो है मिट्टी के अंदर दबा देनी है। और देखिए जब आप इनको मिट्टी में दबाएं तो ये जो नोड एरिया से ये निकल रहा है शूट, इसको बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब मत करिएगा, कहीं आप तोड़ ही दो इसको, बस धीरे से दबा दीजिएगा, बाकी का काम ये खुद कर लेगा बाहर निकलने का। ये देखिए सारी स्टेम मैंने लगा दी हैं और बस इसमें भी मैं डालूंगी बारिश का पानी, या बारिश आ रही होगी तो एक बार इसको बाहर बारिश में रख दूंगी, अपने आप ये सेट हो जाएंगी और विद इन ए फोर या फाइव डेज़ में इनमें रूट डेवलपमेंट स्टार्ट हो जाएगा और ये सारी जो लीव्स हैं नई स्टेम निकालने लग जाएंगी और आपके कितने सारे पौधे मल्टीप्लाई हो जाएंगे। अब सेम इसी तरीके से इस फ्लोरोडेंड्रॉन को कट करूंगी जिसमें से शूट्स निकल रहे हैं। इसके मुझे बहुत ज़्यादा प्लांट नहीं चाहिए, बस जो छोटी छोटी सी शूट्स निकल चुकी हैं उनको मैं रिमूव करके अलग करती हूँ। इसमें से देखिए फाइव सिक्स स्टेम मैंने अलग कर ली हैं जो कि छोटी छोटी सी निकल आई हैं इस तरीके से। ये पाँच छः प्लांट रेडी हो जाएंगे और इसको वापस उसी बकेट में डाल दूंगी। पानी में ये पड़ी रहेंगी तो देखिए हर एक नोड एरिया से फिर से शूट्स निकल रही हैं और नए प्लांट रेडी हो जाएंगे। तो ये अगेन पॉट रेडी है, इसके अंदर बस दबा दे रही हूँ धीरे से। और ये टाइम इतना बढ़िया होता है, हर नोड एरिया से शूट्स निकल रहे होते हैं, हर नोड एरिया से ये रूट्स निकल रही होती हैं और प्लांट्स बहुत ही ईजिली मल्टीप्लाई हो जाते हैं। नेचर का गिफ्ट मिलता है ये इस टाइम पर, भरपूर फ़ायदा उठा लीजिएगा। और विद इन ए मंथ इनके इतने शानदार रूट बॉल सेट हो जाएंगे कि इनको निकाल कर मैं बड़े पॉट में ट्रांसफ़र भी कर सकती हूँ। और ये देखिए कोकोनट शेल में मैंने मॉन्स्टेरा उगाया है, इसका बहुत ही शानदार मुझे रिज़ल्ट लग रहा है।
तो कुछ ये मॉन्स्टेरा की cutting मैं लगा रही हूँ अगेन कोकोनट शेल में। इसी में लगाकर मैं कुछ दिनों के बाद इस कोकोनट शेल के साथ ही पॉट में रख दूँगी, जिससे कि ये बहुत अच्छे से ग्रोथ करेगा। रिज़ल्ट आप लोगों के साथ आगे शेयर करूँगी। इसको मैंने पहले ही भर के रख दिया था। इसके अगर वही जो मैं मिट्टी बनाती हूँ वही भर के रखी है। सेट हो गई है मिट्टी बिल्कुल। और ये अगेन छोटी छोटी सी cutting है जिनमें देखिए सिंगल सिंगल लीव्स की हैं। तो फाइव लीव्स इसके अंदर लगा दिए हैं। ये भी देखते हैं आगे क्या रिज़ल्ट देता है। शेयर करूँगी। रूट डेवलपमेंट सब में स्टार्ट हो गया है। और एक वैरायटी लगा रही हूँ ये वाली, इसका रूट आप देख ही पा रहे हैं डेवलप हो गया है। मुझे पानी में नहीं लगाना था, पहले दिन ही ये मिट्टी में लगाना था, बट उस टाइम मिट्टी रेडी नहीं थी तो पानी में डाल दिया था। और इसको बस मैं हल्के से हाथों से ऊपर रखूँगी और यहाँ पर मिट्टी डाल दूँगी तो ये नया प्लांट सेट हो जाएगा। इसके ऊपर डाल दूँगी ये अपनी खाद मिली मिट्टी। तो बस आप भी रेडी कर लीजिएगा आने वाले सीज़न के लिए इंडोर प्लांट्स जिनको शेड पसंद है या ऐसी जगह पर रखने के लिए जहाँ पर धूप बिल्कुल नहीं आती है, क्योंकि ये जो सारे प्लांट्स हैं ये वही प्लांट हैं जिनको धूप बिल्कुल भी नहीं चाहिए होती, बस फ्रेश एयर मिलती रहे तो ये पौधे बहुत अच्छे से चलते रहते हैं। तो आप लोगों के साथ पूरा डिटेल में शेयर किया है। I hope सारी चीज़ें क्लियर होंगी। कोई भी कन्फ्यूज़न है तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। तो लगा लीजिएगा, अमृत वेला चल रही है, लेट हो गए तो फिर पछताते रह जाएंगे। तो बारिश का फ़ायदा उठा लीजिएगा। Thank you for watching. Channel पर बने रहिएगा। वीडियोस पसंद आते हैं तो लाइक एंड कमेंट शेयर ज़रूर करा करिए। Thank you.